नमस्कार, ATOZDISHES Usha korjani में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ कि आप लंबे समय तक आम को कैसे स्टोर करें। बच्चे हो या बड़े, हम सभी को ही आम खाना काफ़ी ज़्यादा पसंद है, पर ये जो आम है पूरे साल में सिर्फ एक ही बार गर्मियों के मौसम में आते हैं। तो इसलिए ही आज मैं आपको आम का पल्प और आम दोनों को कैसे स्टोर करें वो बताऊंगी इस वीडियो में। बिना कोई प्रिजर्वेटिव डाले आप आम को स्टोर करेंगे। बहुत ही सरल तरीके से मैंने आपको आज इस वीडियो में बताया है और आप इसे लंबे समय तक रखेंगे उसके बाद भी आपके जो ये आम है बिल्कुल भी काले नहीं पड़ेंगे। तो बिल्कुल भी देर नहीं करते हैं, चलिए आम को कैसे स्टोर करें शुरू करते हैं वीडियो। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिए हैं दो आम। आप कोई भी तरह के आम ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने इस तरह से लिया, आप अल्फोंसो भी ले सकते हैं। तो अब क्या करेंगे, ये ऊपर का छिलका दोनों का निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर सबसे पहले एक आम ले लिया है। इसका ये जो ऊपर का छिलका है उसे हमें निकाल लेना है। जितना हो सके तो आप आम मीठा ले और इस तरह से कलर वाला ले तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो यहाँ पर मैं इसका आप देख सकते हैं छिलका निकालती जा रही हूँ। और आज इसी वीडियो में मैं आपको आम का पल्प और आम दोनों ही स्टोर करना बताऊंगी, बहुत ही आसान तरीके से, बिना कोई प्रिजर्वेटिव डाले। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने आम को छील लिया है, इस तरह से मैंने दूसरा भी छील लिया था। अब इन दोनों के हमें टुकड़े करने हैं। तो इस तरह से हम एक आम को उठाएंगे और इसके टुकड़े करेंगे। टुकड़े आप कैसे भी कर सकते हैं। तो आज मैं आपको जो आम का स्टोर करना बताने जा रही हूँ तो उसमें आप छोटे टुकड़े करें या इस तरह से बड़े भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर छोटे टुकड़े किए हैं। तो देखिए इस तरह से हम दूसरे आम को भी करेंगे। और जो दूसरा आम है इसका हम पल्प बनाने जा रहे हैं। तो आप इसमें बड़े छोटे कैसे भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप आम को इस तरह से भी काट सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दोनों आम के टुकड़े निकाल लिए हैं। तो यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, दोनों को बांट लेंगे, दो हिस्सों में बांट लेंगे। देखिए इस तरह से एक को हम स्टोर करेंगे और एक का हम पल्प बनाएंगे। तो यहाँ पर इसके मैंने दो हिस्से कर लिए हैं। अब सबसे पहले मैं आपको आम को स्टोर करना बताने जा रही हूँ। तो इसके लिए एक बाउल में ये आम के टुकड़े हम डाल देंगे। तो यहाँ पर अभी मैंने आपको एक एक ही बताया है, आप जितने चाहे उतने कर सकते हैं एक ही साथ। अब इसके अंदर हम क्या डालेंगे, एक चम्मच चीनी। इस ये जो आम है स्टोर करने के लिए चीनी प्रिजर्वेटिव का काम करेगी। चीनी डालने के बाद हल्का से इसे हम मिला लेंगे।
अब यहाँ पर मेरा एक आम है तो मैंने एक चम्मच चीनी डाली है। इसी तरह से अगर दो होते हैं तो आप दो चम्मच चीनी डालें, पाँच होते हैं तो पाँच चम्मच चीनी डालें। जितना आम है उस हिसाब से आप चम्मच भर चीनी डालें। तो यहाँ पर मैंने चीनी डालने के बाद हल्का सा इसे मिक्स कर लिया है। और अब आती है इसे स्टोर करने की बारी। तो मैं आपको दो तरीके बता देती हूँ। आप इसे एयर टाइट कंटेनर में भी कर सकते हैं और ज़िपलॉक बैग में भी कर सकते हैं। अगर आप एयर टाइट कंटेनर में करते हैं तो एक ही साथ आम के टुकड़े डल जाएंगे, जितना आपका डब्बा है एयर टाइट कंटेनर। तो उससे क्या होगा कि जब आप इसे फ्रीज़र में से निकालेंगे, थोड़ा आप आम निकालेंगे और फिर से डब्बे को बंद करके रख देंगे, तो उससे आम का स्वाद थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। पर अगर आप इस तरह से ज़िपलॉक बैग इस्तेमाल करेंगे तो ये तो वैसे भी बैग छोटा ही है, इससे क्या होगा, आपका जो आम है वो भी थोड़े बनेंगे और एक ही बारी में ये सारे आम इस्तेमाल हो जाएंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ये ज़िपलॉक बैग ले लिया है। अब क्या करेंगे, जो हमने आम के टुकड़े काट कर उसमें चीनी डालकर मिलाकर रख दिया था, अब ये पूरे ज़िपलॉक में हम भर देंगे। तो इस तरह से सारे आम के टुकड़े मैं डाल दूँगी। तो देखा आपने, इसमें कोई भी प्रिजर्वेटिव डालने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ी, सिर्फ चीनी जो सभी के घर पे अवेलेबल होती है उससे आप ये एकदम बढ़िया आम स्टोर कर कर तैयार करेंगे और ये फ्रिज में रखने के बाद बिल्कुल भी काले नहीं पड़ेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये आम के टुकड़े डाल दिए हैं। अब थोड़ा सा हल्का सा दबा लेंगे और ये जो ज़िपलॉक है इसे अच्छे से हम बंद कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे कर लिया है। तो यहाँ पर जो पहला हमारे आम के टुकड़े थे वो स्टोर होकर तैयार है। तो इसे मैं फ्रीज़र में रख दूँगी। ध्यान रखना है आपको इसे फ्रीज़र में रखना है। अब मैं आपको बताऊंगी कि आप आमकेपल्पकोकैसेस्टोरकरे। तो उसके लिए मैंने मिक्सर ले लिया है और जो ये एक आम के जो टुकड़े हैं अब इसके अंदर हम डाल देंगे। तो मैंने आपको बताया जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको दो आम के ही बताया है, आप चाहे तो जितने आप चाहते हैं उतने आप आम को स्टोर करके रख सकते हैं। अब इसके अंदर भी हम एक चम्मच चीनी डालेंगे। जैसे मैंने आपको बताया जितने आम हो उतनी ही आप चीनी डालें, जैसे कि दो है तो दो चम्मच, पाँच है तो पाँच, दस है तो दस चम्मच, इस तरह से आप कर सकते हैं। ढककर हम इसे अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से पीस कर तैयार कर लिया है। कोई भी आपको इसमें पानी वानी नहीं डालना है, सिर्फ चीनी और आम के टुकड़े को ही पीसना है। तो यहाँ पर अच्छा सा पीस कर तैयार हो चुका है, कोई भी टुकड़ा रहा नहीं है। तो ये जो अब हमारा पल्प है इसे भी हम ज़िप लॉक बैग में भर देंगे। ये जो ज़िप लॉक बैग है आपको मार्केट में काफ़ी आसानी से मिल जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, चम्मच की मदद से ये पल्प को लेंगे और ये ज़िप लॉक बैग में डालते जाएंगे। तो देखा, इसमें भी कोई प्रिजर्वेटिव डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी है और इसे भी मैंने अच्छे से भरकर तैयार कर लिया है। देखिए कुछ इस तरह से हल्का सा दबाना है, ज़्यादा नहीं, और इस ज़िप लॉक को बंद कर देना है।
तो लीजिए, हमारा जो ये आम का पल्प है ये भी तैयार है अच्छे से। और इसी तरह से मैंने जो आपको आम के टुकड़े बताए थे ये भी तैयार है। दोनों आप इसे फ्रीज़र में रख दीजिए और जब मन चाहे आप इसे निकाल कर खा सकते हैं। जितना हो सके आप एक ही बारी में ये आम इस्तेमाल कर ले, इसलिए मैंने आपको पहले ही बता दिया कि आप इस तरह से छोटे-छोटे ज़िप लॉक बैग में भरेंगे तो उससे क्या होगा कि एक ही बारी में आप इस्तेमाल कर सकते हैं और आपको आम का स्वाद भी अच्छा आएगा। तो यहाँ पर इस तरह से मैंने दोनों तैयार कर लिए हैं। अब इसे मैं अच्छे से फ्रीज़र में रख दूँगी और मैं आपको बाद में भी बताती हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो दिन हो चुके हैं और इसे मैंने फ्रीज़र में से निकाल लिया आपको दिखाने के लिए। और आप देख सकते हैं ये आम का पल्प काफ़ी अच्छी तरीके से जम चुका है। इसी तरह से ये जो आम के टुकड़े हैं वो भी आप देख सकते हैं कितने बढ़िया तरीके से जम चुके हैं और बिना कोई प्रिजर्वेटिव डाले आप देख सकते हैं कितने बढ़िया हमारे ये दोनों फ्रीज़र में रखने के बाद भी काले नहीं पड़े हैं। तो आज इस वीडियो में मैंने आपको दो तरीके बताए, एक आम का पल्प कैसे स्टोर करें, एक आम को कैसे स्टोर करें। तो ये आप अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बिल्कुल भी आम काले नहीं पड़ेंगे और बिना प्रिजर्वेटिव के आप आम को स्टोर करेंगे और लंबे समय तक इसे एंजॉय करेंगे। तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।